तो चलिए इस सेशन में हम लोग देखेंगे phrasal verb जो कम से रिलेटेड है, ठीक है ना, कम से रिलेटेड phrasal verb जो हमारे एग्जाम के लिए, स्पोकन इंग्लिश के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए पहला हमने लिखा है कम अक्रॉस। कम अक्रॉस का मतलब होता है अचानक किसी से मिलना, मीट सडनली, ठीक है ना, अचानक किसी से क्या करना, मिलना। ओके, कम अक्रॉस का मतलब होता है सडनली। इसमें देखिए कभी-कभी क्या करता है कि सडनली और कम अक्रॉस एक साथ देता है, वो भी हमारा क्या बन जाता है, सुपरफ्लुअस वर्ड, ठीक है ना। कम अक्रॉस का मतलब ही क्या होता है, सडनली होता है, ध्यान रखिएगा। जैसे हमने एक सेंटेंस लिखा, आप भी बहुत सारे सेंटेंस इससे बना सकते हैं। He came across his old friend in the market yesterday, मतलब कि वह अपने पुराने दोस्त से कल मिला, अचानक मतलब वह अपने कल पुराने दोस्त से मिला, ठीक है ना, अपने ओल्ड फ्रेंड से मिला। तो यहाँ केम अक्रॉस इसलिए लिखे क्योंकि कम का वर्ब टू क्या होता है, केम होता है। ओके, सेकेंड देखिए कम अबाउट। कम अबाउट का मतलब होता है कोई भी चीज होना, कोई भी चीज होना। जैसे I don't know how it come about, मैं नहीं जानता हूं कि ये चीज कैसे हुआ। I don't know how it come about या केम अबाउट करिए, यहाँ केम अबाउट मतलब मैं नहीं जानता हूँ, नहीं आदमी बोलता है बोलने के लिए कि मैं नहीं जानता हूँ कि ये चीज़ें कैसे हुई या कैसे हुआ, ठीक है। तो आप इससे बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं। कम अबाउट का मतलब होता है होना, कोई भी चीज़। थर्ड देखिए, थर्ड है हमारा कम बाई। कम बाई का मतलब होता है क्या, मिलना। कम बाई का मतलब होता है मिलना, ठीक। टू गेट जिसको भी बोल सकते हैं, टू गेट, ध्यान रखिएगा। जैसे jobs are hard to, jobs are hard to come by, ठीक है ना, मतलब जॉब्स समझ रहे हैं ना, jobs are hard to come by, मतलब जॉब क्या है, मुश्किल है, जॉब मिलना मुश्किल है। ओके, जॉब्स मिलना क्या है, मुश्किल है। और ये बात मतलब एकदम रियल है, क्योंकि जॉब्स आजकल भी क्या है, मुश्किल है। यानी यहाँ हम कम बाई का मतलब क्या समझेंगे, गेट, ठीक है ना। फोर्थ है हमारा कम ऑफ। आप लोग भी इससे अपना, अ, ट्राई करिएगा बनाने के लिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कम ऑफ का मतलब होता है से आना या से होना, ठीक है। अ, देखिए जैसे हमने लिखा है he comes of a reputed family. Reputed family का मतलब प्रतिष्ठित, अ, परिवार से। जैसे हम बोलते हैं ना किसी को देखकर कि वह, अ, प्रतिष्ठित परिवार से आता है, मतलब आता है का मतलब यहाँ समझना है कि कम ऑफ का मतलब ये आना नहीं, होना मान सकते हैं, से आना या से होना, ठीक है। नेक्स्ट है कम ऑफ। कम ऑफ का मतलब होता है सफल होना या अलग होना, ठीक है, सफल होना या अलग होना। अब देखिए सफल होना अलग हो गया और अलग होना मतलब दूसरा सेंटेंस हो गया। जैसे हमने एक लिखा है, एग्जाम्पल एक एक हमने दे दिया है ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। The experiment did not come off, ठीक है ना, मतलब एक्सपेरिमेंट क्या नहीं हुआ, सफल नहीं हुआ, ठीक है ना, एक्सपेरिमेंट सफल नहीं हुआ। आप अलग वाला सेंटेंस भी क्रिएट कर सकते हैं, इसे बना सकते हैं, ठीक।
Next, come over. Come over का मतलब होता है प्रभाव डालना या मिलने आना, दोनों हो सकता है। कम ओवर एंड, यहाँ देखिए, come over and meet my father, कहने का मतलब कि आओ और मेरे पिताजी से मिलो, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं ना, इसको स्पोकन में बहुत सारा यूज किया जाता है। Come over and meet my mother, come over and मतलब किसी से मिलने के लिए मिलने आना, ठीक है ना। तो I hope कि इतना क्लियर हुआ। चलिए आगे भी है कुछ, हम आगे भी देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा कम ऑन। ये तो बहुत ही सिंपल है, कम ऑन जैसे बोलते हैं ना, इसका बहुत सारा मतलब होता है। देखिए उत्साह बढ़ाना आप कह सकते हैं, उत्साह बढ़ाना, जल्दी करना। जैसे हमने बोला come on you can do it, नहीं कोई कोई करता है काम तो हम लोग बोलते हैं come on come on you can do it, okay. या जल्दी करना, come on we are getting late, ऐसे भी हम बोल सकते हैं। बहुत सारे सेंटेंसेस हम लोग क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं कम ऑन से। कम ऑन कम ऑन, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सब देखिए बोलने में ज़्यादा यूज किया जाता है, स्पोकन इंग्लिश में ज़्यादा, इसलिए हमने लिखा है क्योंकि बहुत ज़्यादा यूजफुल है। कम आउट, कम आउट का मतलब क्या होता है? कम आउट का मतलब होता है निकल आना, प्रकाशित होना। जैसे हमने लिखा the chief came out of the jail, ठीक है ना, थीफ होना चाहिए, sorry, the thief came out of the jail, ठीक है ना। मतलब थीफ क्या हुआ, कम आउट हुआ, निकल आया ऑफ the jail मतलब जेल से। Finally the truth has come out, finally the truth has come out का मतलब होता है निकल आना या प्रकाशित होना। जैसे the thief came out of the jail, finally the truth has come out होता है ना। यहाँ क्या हो जाएगा, कम आउट का मतलब यहाँ प्रकाशित होना, जैसे आखिरकार, ठीक है। फाइनली का मतलब क्या होता है, अंत में, the truth has come out मतलब सच्चाई बाहर आया है, ठीक, ये कह सकते हैं। देखिए कम थ्रू, कम थ्रू का मतलब होता है कामयाब होना। कम थ्रू का मतलब क्या होता है, कामयाब होना। जैसे he has succeeded, succeeded in his examination, मतलब वह अपने परीक्षा में क्या हुआ, सफल हुआ है, वह अपने परीक्षा में सफल हुआ है, ठीक है ना। तो इसका मतलब कम थ्रू का मतलब होता है कामयाब होना। नेक्स्ट, कम एलोंग का मतलब होता है साथ आना कहीं पर भी। जैसे do you want to come along, ठीक, क्या आप लोग, क्या तुम लोग या आप लोग आ, साथ आना चाहते हो, ठीक है ना। तो इससे भी बहुत सारे सेंटेंसेस हम बना सकते हैं, ओके। नेक्स्ट देखिए कम बैक, कम बैक का मतलब होता है वापस वापस आना। I will come back soon, ठीक है ना, मतलब मैं जल्दी वापस आऊंगा, ओके। एक साथ एक बात और समझिएगा, यहाँ रिटर्न के साथ हम बैक का यूज नहीं करते हैं, रिटर्न के साथ बैक का यूज नहीं कर सकते हैं, बट कम के साथ बैक का यूज हो सकता है, ठीक है ना। नेक्स्ट एंड द लास्ट है कम अप, पास आना, निकलना, ठीक है ना। तो इतना आप लोग समझे, I hope कि सारा समझ में आ गया होगा। तो इससे कम से कम आप ट्राई करिएगा कि घर पर एक एक सेंटेंस बनाए, ताकि आपको हमेशा के लिए क्या हो जाए, ये लर्न हो जाए, हमेशा के लिए रिमेंबर्ड हो जाए। चलिए मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन के साथ। Thank you.